नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। दोस्तों, महंगाई की मार हमारे ऊपर एक और तरीके से पड़ रही है। अमूल ने अपने दूध के दाम दो रुपये प्रति लीटर बढ़ा दिए हैं। इन्होंने कारण जो दिया है वो बहुत ही बेहतरीन कारण है। हम सबको ये कारण पता है, कुछ स्टॉक्स का जिक्र करेंगे, लेकिन ये कारण ऑन पेपर हमको दिखाई दे रहे हैं, ये अमूल हमसे कह रहा है और ग्राउंड रियलिटी तो हमें समझ में कई दिनों से आ रही है कि भाई साहब महंगाई बढ़ी हुई है। अब हम थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे, उससे पहले बता दें अमूल का जो स्टॉक है वो बाज़ार में लिस्टेड नहीं है। इनके जो ब्रांड्स हैं गोल्ड, ताज़ा शक्ति, टी स्पेशल करके ढेर सारे तरीके के इनके दूध भी आते हैं, भैंस के, गाय के, तो वहाँ पर सारे के सारे उसमें दो रुपये प्रति लीटर दाम इन्होंने बढ़ा दिया है। और कहा यह गया, कारण ये दिया गया, कॉस्ट ऑफ पैकेजिंग जो है वो लगभग लगभग चालीस परसेंट बढ़ गई। पैकेजिंग का कॉस्ट, यहाँ पर रॉ मटेरियल का खर्चा बढ़ गया, इस कारण यहाँ पर पैकेजिंग का कॉस्ट बढ़ गया है, ठीक है। ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, यहाँ पर पेट्रोल डीजल आ जाता है तीस परसेंट, ठीक है। एनर्जी कॉस्ट भी तीस परसेंट बढ़ गया। और इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए यहाँ पर जो इनपुट कॉस्ट है वो बहुत तगड़े से बढ़ी और इसी कारण इनको जो है दाम बढ़ाना पड़ा। तो जब अमूल ने दाम बढ़ा दिया तो ऑफकोर्स सी बात है कि अन्य कंपनियों को भी दाम बढ़ाना ही पड़ेगा, मजबूरी है उनकी, क्योंकि ये सबसे बड़ी ब्रांड है दूध की, तो उसी हिसाब से चीज़ें चलती हैं। I hope आप समझ गए होंगे। अब जो DODLA DAIRY लिस्ट हुई है, क्या इसको असर पड़ेगा? देखो फ़र्क तो पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर ये अभी नई नहीं है बाज़ार में, यहाँ पर कुछ ज़्यादा ऐसे मत सोचिएगा कि उस खबर का रिएक्शन होगा यहाँ पर। लेकिन कुछ स्टॉक्स हैं जैसे कि वादीलाल, जो मिल्क प्रोडक्ट्स बनाते हैं, वहाँ पर तो बहुत बड़ी चोट पड़ेगी। ये आठ लाख कप से ज़्यादा आइसक्रीम डेली शायद हाँ, बनाते हैं, या आप सर्च कर लीजिएगा। लेकिन आ, क्या कंपनी है ये वादीलाल इंडस्ट्रीज, आप जानते होंगे इस कंपनी के बारे में। तो यहाँ पर भी हमको आज जो गिरावट देखने को मिली या कई दिनों से जो गिरावट देखने को मिल रही है वो महंगाई की ही मार है। यहाँ पर मोमेंटम आया था। अब ऐसा नहीं महंगाई यहीं से है, एक सेंटिमेंटल बिहेवियर आता है, जो खबर अंदर अंदर चलती है, दूध बढ़ाने, दूध का दाम बढ़ाने की खबर काफ़ी दिनों से चल रही थी, इसी कारण यहाँ पर एक सेंटिमेंटल बिहेवियर हमको देखने को मिल रहा है। अगर ये साढ़े आठ सौ तक आता है तो आप एक बार कंसीडर कर सकते हो, बाकी इग्नोर कीजिएगा, छोटा है थोड़ा सा जो इनका मार्केट कैप है। अन्य बहुत सारे स्टॉक्स हैं, PARAG MILK आप देख लीजिए, यहाँ पर भी एक स्टेबिलिटी हमको लोअर लेवल्स पे ही देखने को मिल रही है। एक बढ़िया मोमेंटम डेढ़ सौ के प्लस में आया था एक सौ पैंतीस रुपये पे, अभी ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। मैं स्टॉक की बात नहीं करने आया हूँ, यहाँ पर मैं महंगाई की ही बात करूँगा। जो अमूल की तरफ से कहा गया और जो यहाँ पर इन्होंने बताया, क्या हमको भी ये मार झेलनी पड़ रही है? बिल्कुल। और इसी का खामियाजा स्टॉक मार्केट भुगत लेती थी। हमेशा मैंने आपको कहा है कि मार्केट में यहाँ पर जो भी कंडीशन चल रही है वो एफ I I और डी I I की सीधी साफ साफ लड़ाई है। जब तक बाजार में पैसा आता रहेगा, बाजार को ऊपर जाने से कोई रोक नहीं सकता। हमारी बाजार में तीन दिन से प्रॉफिट बुकिंग जारी है, तो ये एक ऐसा है ना, ईंधन का काम कर सकता है, लेकिन ये ईंधन जो है उतना ताकतवर नहीं है, क्योंकि जो पैसा है पैसा है पैसा है, लिक्विडिटी है। और याद रखिए इंडिया में भी महंगाई अगर बढ़ी है तो वो लिक्विडिटी के ही कारण बढ़ी है। अगर बाजार में इतनी लिक्विडिटी ना दी गई होती, चाहे स्टॉक मार्केट हो चाहे रियल मार्केट हो, तो इतने तरीके से महंगाई नहीं बढ़ गई होती। खैर महंगाई ने तो दिल तोड़ ही रखा है, अब अमूल ने भी दिल तोड़ा, तन कंपनियां भी दिल तोड़ने वाली हैं। अब आप दो रुपये प्रति लीटर, यानी कि कम से कम अगर एक लीटर भी दूध आपके घर में डेली खपत होती है तो महीने का साठ रुपये आपका ऐसे ही खर्चा बढ़ गया एक छोटे से स्टेप से। खैर, ये तो मजाक की बात थी, लेकिन हाँ, महंगाई सच में परेशान करने वाली है, उसका एक उदाहरण हमने देख लिया। तो जब इन कंपनियों पे हाँ, दबाव पड़ रहा है, इनके मार्जिन पे, इनको दाम बढ़ाना ही पड़ रहा है, तो कुछ अन्य एफएमसीजी कंपनियां, मैंने आपको एक वीडियो भी दी हुई है कि एफएमसीजी कंपनियां हो सकता है इस महंगाई के कारण न परफॉर्म कर पाएँ। आईटीसी, हिंदुस्तान यूनिलीवर, नेस्ले, ये सब कंपनियां हो गई, इन्हें भी, ब्रिटानिया भी आप सोच लीजिएगा, जोड़ लीजिएगा, क्योंकि इन सबको भी दूध की ज़रूरत पड़ती है। और देखिए, जब रॉ मटेरियल ही महंगा हो जा रहा है, पैकेजिंग महंगी हो जा रही है, ट्रांसपोर्टेशन महंगा हो जा रहा है, तो ऑफकोर्स ये बात है इनको भी मार्जिन पर या तो डेंट लेना पड़ेगा या तो प्रोडक्ट की कीमत बढ़ानी पड़ेगी। तो एक बार के लिए नेगेटिव सेंटिमेंट वहाँ भी ये क्रिएट करेगा शॉर्ट टू मीडियम टर्म में, तो उसी हिसाब से आप एक्शन लीजिएगा। महंगाई पे थोड़ी सी बात करनी थी तो सोचा आपको भी समझा देते हैं और आपसे भी कुछ बातें समझते हैं। आप क्या सोचते हो महंगाई के बारे में, ज़रा नीचे कमेंट करके बताइएगा। सोचना क्या है, जब सर पे कोई चीज़ बैठी होती है सोचना क्या होता है, वो तो सोच में ही रहती है हमेशा। और सबसे बड़ी मार यहाँ पर मिडिल क्लास को पड़ती है, खासकर उनको जो लगभग तीस हज़ार या पच्चीस हज़ार से कम सैलरी पाते हैं। देखो, एक मैं हमेशा बोलता हूँ कि एक होता है ना कि उसी रेशियो में आपको चीज़ें या पैसा वसूलना चाहिए, इस पर एक्शन होना चाहिए। भारत जैसे देश में बहुत ज़रूरी है। पेट्रोल उसी रेशियो में, जो जितनी महंगी गाड़ी चलाए उसको उतना महंगा पेट्रोल दीजिए, कम से कम इत, इतने से तो शुरुआत हो ही सकती है। आप लोग एग्री करो या ना करो, मतलब मुझे लगता है कि ये बहुत ही रेवोल्यूशनरी बात है। बाकी जो होगा देखा जाएगा। मिलेंगे फिर से। वीडियो पसंद आई लाइक कर देना। नमस्कार।